हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल Mohit Singh Ruhal पे। तो फ्रेंड्स, एक लाइव सेशन में हमारे पास एक क्वेश्चन ये भी आया था कि Cheque लगाने का जो सही तरीका क्या है, Cheque हमें कब प्रेजेंट करना चाहिए, कैसे प्रेजेंट करना चाहिए, कहाँ पे प्रेजेंट करना चाहिए। इस तरीके का जो हमारे पास सवाल आया था, तो मैंने सोचा कि इसके रिगार्डिंग एक वीडियो मैं आपके लिए कंप्लीट लेके आऊँ, जिसमें आपकी जो क्वेरी है वो कंप्लीट सोल्व हो जाए। तो जो पहला क्वेश्चन है कि Cheque को कैसे लगाना चाहिए। अब जब भी आप Cheque को लगाने जाएंगे किसी भी बैंक में, तो वहाँ पे जो Cheque के साथ एक अलग से रसीद आपको मिलती है, उस रसीद को आप ले सकते हैं और जो आपका Cheque है उसकी फ़ोटोकॉपी करा सकते हैं या फिर उसकी फ़ोटो ले सकते हैं। अब दूसरी चीज़ कि Cheque को कब लगाना चाहिए। Cheque की वैलिडिटी आप लोगों को पता है तीन महीने की है, तो अब ये इसका मतलब ये नहीं कि तीन महीने तक आप वेट ही करें। आपने ये देखना है कि जिस पर्सन ने आपको Cheque दिया, जिस लाइबिलिटी के लिए दिया है, उसने अगर आपको बोला है कि इसने ये Cheque मैंने आपको अब दिया तो पाँच दिन बाद लगाना, तो आप पाँच दिन बाद लगा सकते हैं। ये नहीं कि आपने वेट करना तीन महीने तक कि इसकी वैलिडिटी मैं आराम से लगाऊंगा। जब उसने अगले ने आपको बोला है कि भाई पाँच दिन बाद इसको आप लगा सकते हो, तो पाँच दिन बाद लगाइए। हाँ, सिर्फ हमारे पास ये ऑप्शन होता है कि तीन महीने में आपको भी, भी लगा सकते हैं, और तीन महीने में भी हमने ये वेट नहीं करना कि लास्ट में बिल्कुल जाके लगाएं, क्योंकि लास्ट में जो सिचुएशन कई बार क्या होती है कि जो बैंक हॉलीडेज़ पे है, बैंक स्ट्राइक पे है या सैटरडे संडे है, तो जो आपका Cheque है चाहे एक लाख दस लाख कितने का भी हो वो ख़राब हो जाएगा। तो आप कोशिश करें कि तीन महीने ख़त्म होने से कम से कम पाँच से सात दिन पहले उसको ज़रूर लगा लें, क्योंकि अगर छुट्टी पे भी है या फिर स्ट्राइक भी है तो आपके पास एक से दो दिन टाइम होता है बैंक को जो Cheque क्लियर करने में, तो आपका Cheque क्लियर होगा या फिर बाउंस होगा वो हो जाएगा। क्योंकि पहले के टाइम पे तो जो बाय पोस्ट जाता था वो आपको पता है, बाय पोस्ट जाता था Cheque, उसमें पाँच से छः दिन लगते थे क्लियर होने में, लेकिन आज के टाइम पे स्कैनिंग के थ्रू जाता है, एक से दो दिन के अंदर वो क्लियर होता है या फिर बाउंस हो जाता है। अब Cheque आपको पता लग गया कि हमने कैसे लगाना है, वो आपने उस वहाँ से रसीद भी लेनी है और रसीद के बाद फ़ोटो स्टेट मतलब फ़ोटो कॉपी करा लो उसकी Cheque की या फिर फ़ोटो लो, ये आपके पास प्रूफ होगा एक Cheque लगाने का। कई बार क्योंकि क्या होता है कि बैंक से भी एक दो केसेज ऐसे भी आए हैं जिनसे जिनमें ये हुआ कि बैंक से भी जो Cheque है वो मिस हो गया है। और दूसरा मैंने बताया कि आपको Cheque जो है वो तीन महीने के अंदर आपने लगाना, वो कितनी बार भी लगा सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि तीन महीने लास्ट में नहीं, उसको कम से कम पाँच सात दिन पहले लगाएं। अब तीसरा, Cheque को कहाँ लगाना चाहिए। Cheque को आपने वहाँ लगाना है जहाँ पे आपका बैंक अकाउंट का ओरिजिन हुआ है, सबसे मेन चीज़, क्योंकि वहीं पे जो उसकी है वो जुरिडिक्शन बनेगी अगर बाउंस हो गया तो। अब एक बैंक अकाउंट आपके पास, जिस डिस्ट्रिक्ट में वो बैंक आपने जो आपका बैंक अकाउंट है वो खुलवाया है और वहीं पे आप उसको मेंटेन करते हैं और वहीं पे आपका जो रेजिडेंस है आपने वो Cheque वहीं पे लगाना है, क्योंकि कल को अगर Cheque bounce हो गया तो उसकी जुरिडिक्शन वहीं पे बनेगी जहाँ पे उस बैंक अकाउंट का आपके ओरिजिन हुआ है, जहाँ पे वो खुला है। ये नहीं कि आपने एक डिस्ट्रिक्ट में बैंक अकाउंट खुलवाया लेकिन उसी की जो दूसरी ब्रांच है वो दूसरी डिस्ट्रिक्ट में या तीसरी डिस्ट्रिक्ट में आपने वहाँ ब्रांच में लगा दिया, वो बाउंस तो हो जाएगा वहाँ पे, लेकिन चलेगा वहीं पे Cheque bounce का केस जहाँ पे जो बैंक अकाउंट है उसका ओरिजिन हुआ और जहाँ पे आप बैंक अकाउंट को मेंटेन करते हैं। इसलिए जहाँ पर आपने बैंक अकाउंट खुलवाया और जहाँ पे आपका रेजिडेंस है वहीं पे अपना बैंक अकाउंट खुलवाएं और वहीं पे उस Cheque को लगाएं कि इन फ्यूचर अगर कोई भी जो Cheque है आपका अगर वो बाउंस होता है तो कम से कम आपकी जो जुरिडिक्शन है वो आपके नज़दीक तो हो, नहीं तो फिर आपको ही भुगतना पड़ेगा। क्योंकि दूसरी जगह पे अगर आप मान लो कहीं दूसरी तीसरी डिस्ट्रिक्ट में आपने अपना जो खाता है वो बैंक अकाउंट वहाँ पे खुलवाया, अब रहते आप एक जगह पे हो, वहीं पे आप काम करते हो, डेली अप डाउन वहीं का है और वहाँ पे आपने Cheque नहीं लगाया क्योंकि अकाउंट आपने तीसरी डिस्ट्रिक्ट में खुलवाया है, सौ किलोमीटर दूर खुलवा लिया, पचास किलोमीटर दूर। अब आपको जो Cheque bounce का अगर केस हो गया तो आपको पैसे भुगतने के लिए खुद वहाँ पे जाना पड़ेगा, परेशानी आपको ही होगी इस चीज़ के लिए। इसलिए जो मेन एडवाइस यही है कि जो Cheque है उसको अपनी होम ब्रांच में लगाए, होम ब्रांच जहाँ पे ओरिजिन हुआ, जहाँ पे आप रहते हैं। और अब जो Cheque है, Cheque लेने के रिगार्डिंग मैंने अलग से वीडियो बनाई है कि Cheque जो हम किसी से भी लेते हैं अगर, तो कैसे में लेना चाहिए। वैसे मोटा मोटा मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूँ कि जो Cheque है, जो पूरा का पूरा कोशिश करें कि जिसने आपको Cheque दिया उसी के हैंड राइटिंग में लें और एक ही पेन से जो सारा Cheque है उसने फिल किया हो। अगर डेट फिक्स है तो डेट भी उसी की हैंड राइटिंग से डलवाएं। और जो लास्ट है Cheque के जो बैक साइड में आप ये भी लिखवा सकते हैं कि ये जो Cheque है किस पर्पज़ के लिए और किस लाइबिलिटी को उतारने के लिए इसने दिया है, बिल्कुल ही क्लियर हो जाएगा। कल को जो Cheque bounce का अगर केस भी होता है तो वो आपको बेनिफिट देगा कि बैक साइड में और जो Cheque के जो फुल बॉडी है इसने खुद फिल की है, इसी के हैंड राइटिंग में है, एक ही पेन से है और बैक साइड में इसने रीजन भी लिखा हुआ किस किस पर्पज़ के लिए मैं इसको ये Cheque दे रहा हूँ। तो ये था जो Cheque का मेन जो रीजन्स हमारे पास, मेन जो कमेंट्स हमारे पास, मेन जो क्वेश्चंस हमारे पास आए थे, मोटा मोटा ब्यौरा ये था Cheque का। तो फ्रेंड्स ये थी वीडियो जिसमें हमने आपको बताया कि Cheque कहाँ प्रेजेंट करना चाहिए, Cheque को कैसे लेना चाहिए और Cheque को कैसे लगाना चाहिए। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने ये चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसी ऐसी जो लीगल टॉपिक से रिलेटेड इंटरेस्टिंग वीडियो इस चैनल पे आती रहेंगी। और इसके अलावा हमारे एक नया चैनल है लीगल अटैक के नाम से, आप उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। उसमें भी जो हम लीगल राइट्स हैं आपके वो बताते हैं और लीगल टॉपिक जो हैं वो डिस्कस करते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में नई किसी लीगल टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much, bye bye.